क्या majhdhaar 2 से होगा राहुल रॉय का comeback? क्यों आशिकी स्टार की रियल लाइफ आशिकी टिक नहीं पाई? Hey guys, welcome back to Bollygrad Studioz और मैं हूं आपकी होस्ट प्रतीक्षा। आप सभी को पता है कि हम हमेशा फिल्मों से रिलेटेड लेटेस्ट न्यूज आपके लिए लेकर आते हैं, इसीलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले सब्सक्राइब का बटन दबा दे। majhdhaar फिल्म 1996 की सबसे बड़ी फिल्मों में से एक है और इस फिल्म को आज तक सबसे इंटरेस्टिंग फिल्मों में से एक माना जाता है। आजकल जहां एक तरफ पुरानी फिल्मों और गानों को रिक्रिएट करने का एक नया ट्रेंड देखा जा रहा है, वहीं इस फिल्म के सीक्वल के लिए भी काफी समय से बातचीत चल रही है और लगता है अब इस फिल्म के सीक्वल के लिए सबका इंतजार बस खत्म ही होने वाला है। आपको बता दें कि इस फिल्म में सलमान खान, मनीषा कोइराला और राहुल रॉय थे। इस फिल्म की कहानी कुछ अलग थी और आज के जमाने में भी ऑडियंस ऐसी कहानी को देखना बेहद पसंद करती है। इस फिल्म के सीक्वल के लिए मांग बढ़ती ही जा रही है। तो आखिर क्या थी इस फिल्म की ऐसी कहानी जो 25 साल बाद भी ऑडियंस को इतना पसंद है? दोस्तों, फिल्म की कहानी में जज कृष्णा यानी राहुल रॉय और राधा रानी यानी मनीषा कोइराला प्यार में होते हैं। अलग अलग कास्ट की वजह से मुश्किलों के कारण उनकी शादी नहीं हो पाती, लेकिन वो फिर भी एक साथ होते हैं, जिसकी वजह से राधा प्रेग्नेंट हो जाती है। तभी गोपाल यानी सलमान खान राधा की जिंदगी में आते हैं और उससे उससे प्यार हो जाता है। राधा जो अभी भी कृष्ण से प्यार करती है, गोपाल के लिए अपनी फीलिंग्स इजहार नहीं कर पाती। बाद में हालात गोपाल के लिए सही हो जाते हैं और वो राधा से शादी करने में भी सफल हो जाते हैं। और बाद में राधा एक बच्ची शांति को जन्म देती है। बच्चे को गोपाल के पास छोड़कर राधा उसे छोड़ देती है, कभी वापस नहीं लौटने के लिए। कृष्णा और गोपाल बाद में मिलते हैं और वो दोनों काफी अच्छे दोस्त बन जाते हैं। लेकिन बाद में ये सवाल उठता है कि राधा ने गोपाल को क्यों छोड़ा? गोपाल और कृष्ण की दोस्ती का क्या अंजाम होगा जब उन दोनों को राधा के लिए अपने प्यार के बारे में पता चलेगा? कुछ ऐसा ही सवालों का जवाब देते हुए हमें एंटरटेन किया था इस फिल्म ने और हो सकता है कि ऐसे ही एक दिलचस्प कहानी के साथ इस फिल्म का सीक्वल आएगा। अब एक और सवाल उठता है कि इस फिल्म के सीक्वल से क्या करेंगे राहुल रॉय कमबैक? आपको बता दें कि 30 साल पहले राहुल रॉय ने आशिकी फिल्म से सफलता की वो कहानी लिखी थी जिसके बारे में उन्होंने खुद भी कभी भी नहीं सोचा होगा। इस फिल्म के वक्त राहुल रॉय महज 22 साल के थे और रातों रात मशहूर हो गए थे। इतनी अपार सफलता मिलने के बाद राहुल रॉय को एक के बाद एक कई फिल्में मिली, लेकिन कोई भी फिल्म उनकी सफलता को भुना नहीं सकी और धीरे धीरे वो इंडस्ट्री में गुमनामी की जिंदगी जीने लगे। हालांकि इस बीच राहुल की कुछ फिल्में रिलीज हुई थी, लेकिन वो कब आई और कब गई लोगों को कानों कान खबर नहीं हुई। वहीं अब राहुल रॉय के फैंस के लिए बड़ी खुशखबरी है कि majhdhaar फिल्म से राहुल रॉय बॉलीवुड में कमबैक करने वाले हैं।
आपको बता दें कि आशिकी स्टार राहुल रॉय की खुद की जिंदगी में 3 सीरियस रिलेशनशिप्स और एक बिखरी हुई शादी भी रही है और उनकी खुद की आशिकी टिक नहीं पाई। उनका नाम बॉलीवुड के कई बड़ी हीरोइंस के साथ जुड़ा है, जिनमें से कई हीरोइंस उनके को स्टार्स भी रहे हैं। फिल्मों के अलावा Rahul Roy Bigg Boss season 1 में भी नजर आए थे। शो के दौरान वो ज्यादातर चुपचाप ही रहे और आखिर में शो को जीता। साल 2017 में राहुल रॉय ने बीजेपी ज्वाइन कर ली। राहुल रॉय फिलहाल मुंबई में रहते हैं और उनका एक प्रोडक्शन हाउस भी है। इतने लंबे अरसे में राहुल रॉय के लुक में काफी चेंजेस आए हैं, यहाँ तक कि उन्हें अब देखकर कोई भी धोखा खा सकता है। तो क्या अपने इस नए लुक के साथ करेंगे राहुल रॉय majhdhaar 2 से कमबैक? आपको क्या लगता है ये आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। फिलहाल के लिए मैं लेती हूँ आपसे इजाजत, फिर मिलेंगे बहुत ही जल्दी एक नए वीडियो के साथ।